हाय फ्रेंड्स, सबको नमस्कार। काफ़ी आदमी काफ़ी दिन से रिक्वेस्ट कर रहा था Ola Electric Scooter का, जो हिल क्लाइंबिंग का, जो राइड करने के लिए पहाड़ी चढ़ने का। मेरे को टाइम नहीं मिल पा रहा था, इसीलिए मैं काफ़ी दिन से उसको पेंडिंग में रखा हूँ। फाइनली मैं संडे हमारा यहाँ पर सिम्हाचलम मंदिर है, वहाँ पर लेके गया हूँ। ये जो पहाड़ी दिख रहा है इसके ऊपर हम लोग को चढ़ना है, इसका घाट रोड दिया हुआ है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, please subscribe my channel, support me. अभी भी 73% आदमी मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे। Ola Electric Scooter का संबंधित में सारे वीडियोस मेरा चैनल में मिल जाएगा, जाके आप देख सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये हमारा घर से लगभग दस बारह किलोमीटर दूर में था। काफ़ी फेमस मंदिर है। मैं एक बार इसमें रॉयल एनफील्ड से भी एक काफ़ी वीडियोस बनाया था। सुबह सुबह के टाइम है, देख सकते हैं पहाड़ी के पीछे से सूरज निकल के आ रहा है। मैं पूरा राइड Normal mode में चलाऊंगा, यदि नहीं चढ़ पाते हो तो फिर मैं आपको स्पोर्ट्स मोड में डालूंगा ओला को। मेरा वेट है 92 93 और लड़का का वेट है आसपास 70 का, 65 का। टोटल 160 वेट मान लीजिए विथ चार्जर के साथ ही हम लोग। यहाँ से चढ़ाई शुरू हो जाता है, पूरा Normal mode है, कहीं भी मेरे को प्रॉब्लम शिकायत नहीं आया। देख सकते हैं Normal mode है। मैंने एक यहाँ पर एक चढ़ाई है, स्टार्टिंग में एक चढ़ाई है, बड़े बड़े अच्छा नया बस भी यहाँ खींचना मुश्किल होता है, लेकिन ओला ने Normal mode में काफ़ी इंटरेस्टिंगली पार कर दिया। इसमें सडनली मेरे को ब्रेक भी मारना पड़ा था, आगे से बस भी आ रहा था, लेकिन कोई शिकायत नहीं है, Normal mode है। थोड़ा स्लो से लेता है लेकिन एकदम बढ़िया पिकअप है इसका। बस को जाए तो ओवरटेक भी कर सकते हैं। अभी भी ये Normal mode में मैं हूँ। मैक्सिमम कोशिश करूँगा मैं स्पोर्ट्स मोड यूज़ नहीं करूँगा। पहाड़ी चढ़ना एक अलग बात होती है, टर्निंग्स में पहाड़ी चढ़ना वो तो काफ़ी मुश्किल हो जाता है। क्यों मिटियोर लेके जाता था उसमें कम से कम सेकंड गियर में लाना पड़ता था, ये 100% राइट है, लेकिन इसमें फर्स्ट मोड में अपना पूरा काम हो गया। यह तो लाइट पहाड़ी था। टोटल समुद्र लेवल से इसका ढाई हज़ार मीटर का ऊंचाई में है पहाड़ी। यहाँ पर एक चेक पोस्ट है, चलो चेक पोस्ट का बता दिया, बीस रुपये कुछ लेता है। ये मंदिर का पूरा ज़मीन है, ये इसमें काजू बहुत कुछ होता है, कटहल, इस तरह पेड़ पूरा। लास्ट में एक कड़ी पहाड़ी है, मतलब रोड है एक मंदिर के ऊपर, उसको भी मैं चढ़ाया था, डबल्स में भी चढ़ाया था, उसके बाद सिंगल में भी चढ़ाया था, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला, पूरा वीडियो बने रहिए।
मेरे सामने एक्टिवा शायद एक्सेस है, टी वी एस एक्सेस पार कर रहा था, काफ़ी तेज़ी से भाग रहा है। उसका इंजन का आवाज़ से मेरे को पता चल रहा है पूरा काफ़ी ज़्यादा लोड पड़ के जा रहा है। मैं हमेशा जो भी जो फैमिली के साथ हो, बच्चे के साथ हो, मैं सिक्सटी फिफ्टी बिलो मेंटेन करता हूँ स्पीड। ये सेफ़ है, ज़्यादा तेज़ भागना कोई अच्छी बात नहीं है। ज़रूरत पड़ेगा तो ठीक है, नहीं है तो कोई आगे भाग रहा है बोल के मैं कभी इस तरह फॉलो नहीं करता है। सेफ्टी फर्स्ट है। अभी ज़मीन लेवल से काफ़ी ऊपर आ गया हम लोग। ये स्लोप शायद आप लोग को दिख नहीं रहा होगा वीडियो में, लेकिन काफ़ी ऊंचा में आ गया। ये टर्निंग काफ़ी ज़बरदस्त टर्निंग से काफ़ी ऊंचा है, एकदम आपको सामने के 200 तो 300 मीटर ऊंचा तक ये स्लोप्स है चढ़ने का। टर्निंग्स और कटिंग्स काफ़ी कॉम्प्लिकेट हुए। यहाँ पर भी ओला ने कोई तकलीफ़ नहीं उठाया, ना कोई कहाँ पर रुका भी नहीं है। काफ़ी आदमी बोलते हैं Normal mode में बहुत ही पिकअप कम है और एक्सेलरेशन का स्लो है, ये बिल्कुल नहीं है। कभी भी इलेक्ट्रिक स्कूटर में मैं चलाया था, एथर भी चलाया, बाकी छोटा और कम रेंज वाला चलाया था। एक्सीलेटर देता है तो जर्क लगता है, ओला में कभी ये फीलिंग नहीं होता है, स्मूथली लेता है, जैसे ट्रेन का चक्की लेता है ना, इसी तरह स्मूथली लेता है, आराम से फिर पिकअप पकड़ता है। ये सही है, आपको नॉर्मल स्कूटर जैसा फीलिंग आएगा। ऐसा नहीं एक बार एक्सीलेटर दिया उस जर्क मार रहा है, जर्क मारने से काफ़ी प्रॉब्लम, पीछे बैठने वालों को भी पता नहीं कब गिर जाएगा। मैं और एक वीडियो पोस्ट करूँगा regenerating का, वो भी चाहिए तो आप देख सकते हैं, कल सुबह वो आपको मिल जाएगा। इसी पहाड़ी को मैं Normal mode में डाउन में लाया हूँ, कितना बैटरी चार्ज हुआ वो भी मैं आपको पोस्ट करूँगा। बाकी काफ़ी आदमी पूछ रहा था सर ये फायर का क्या सिस्टम है, काफ़ी आदमी कैंसिल नहीं कर रहा, काफ़ी आदमी कैंसिल कर रहा है। देख लीजिए बड़ा कंपनी है, कभी भी बैटरी सेल्स बनता है तो एक आध बैटरी में कहीं ना कहीं कमी हुआ कि उसी की वजह से ये ब्लास्ट हुआ है। ये लोग पूरा इंस्पेक्शन करके भेजता है, लेकिन इंटरनली क्या सिस्टम है वो चलने के बाद कुछ भी हो सकता है, कहीं तार और लूज हो सकता है बैटरी में, टेम्परेचर बरकरार नहीं है, कुछ भी हो सकता है। फेलियर तो ये होता है, इस तरह घटना रिपीट रिपीट होता है तो फिर कुछ ना कुछ कमी हो बोल सकते हैं ओला का। अभी कई बार कई फ़ोन्स तो ब्लास्ट हुआ है, उसमें पूरा फ़ोन्स को दोष नहीं दे सकता, करोड़ों फ़ोन बेचता है तो एक आध तो हुआ है, फिर भी इसका सेफ्टी का तौर पर काफ़ी और मजबूत करना चाहिए ओला को।
ये काफ़ी इंटरेस्टिंग टर्निंग है, यहाँ पर सामने एक टर्न मिलेगा। पहाड़ी को काट के एक्चुअली पूरा रोड बनाया। हम लोग काफ़ी ऊंचा आ गया। लड़का लोग सुबह जॉगिंग कर रहे हैं। पहाड़ी में जा रनिंग करने से काफ़ी मजबूत हो जाता है, उसका रटपट है। ये काफ़ी टर्निंग, काफ़ी हाइट भी है, पूरा करुड़ है। यहाँ पर काफ़ी कुछ एक्सीडेंट्स होता था। आराम से चढ़ लिया, कोई दिक्कत नहीं है। मंदिर पहुँच ही गया हम लोग। ये सिंहाद्रि लक्ष्मी नरसिंह स्वामी मंदिर है। साउथ में कई फिल्म यहाँ शूटिंग हुआ है। साउथ हीरो बालकृष्णा जो एनटीआर का लड़का था। फिर यहाँ पर एक छोटा सा मेरे को ज़्यादा ही ऊंचा वाला वो दिख रहा था रोड। एक बार मैं बच्चे के साथ देख सकते हैं, धीरे से मैं पकड़ा हूँ। अभी यहाँ तो रोड कच्चा, रोड भी सही नहीं था, काफ़ी हाइट वाला पहाड़ी है, शॉर्टकट वाला रास्ता है। आराम से चढ़ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं। दो आदमी 160 किलो आराम से चढ़ रहे हैं। अभी मैं सिंगल चला के दिखाऊंगा। पूरा कच्चा रास्ता है, इसमें काफ़ी नॉर्मल रोड से और इस रोड में फ़र्क होता है। और लास्ट में क्या बैटरी का टेम्परेचर रहा सब कुछ मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा। नॉर्मल स्कूटर से भी बढ़िया आपको पिकअप मिला मेरे को, कोई भी दिक्कत नहीं है, आराम से निकल गया। एक्चुअली पूरा गड्ढा गड्ढा रास्ता इतना सही नहीं है, फिर भी उसमें स्लो हो जाता है, फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। डबल्स में भी वही है, सिंगल्स में भी ज़्यादा एक्सेलरेशन देने का ज़रूरत नहीं पड़ा मेरे को। सस्पेंशन भी काफ़ी स्मूथ है, थोड़ा हैंडल में वाइब्रेशन होता है क्योंकि सिंगल फोर्क के साथ में जो सही उसका दिया हुआ है शॉकअप, डबल होने से कुछ अलग होता था, ये डिजाइन के चलते सिंगल में दिया। ठीक है, हैंडल पकड़ने से आपको इतना नहीं लगता है, लेकिन है हल्का सा वाइब्रेशन है। ये तो डिजाइन ऐसे है तो हम कुछ नहीं कर सकते इसको अभी। देख सकते हो सामने का सस्पेंशन कितना स्मूथ ले रहा है। ब्रेकिंग भी काफ़ी अच्छा था, दोनों ब्रेक अच्छा से अप्लाई हुआ है। चलिए अभी देखते हैं बैटरी कितना परसेंटेज बचा है। बैटरी 54 है, 20 परसेंटेज बैटरी ले लिया है, 49 में आ गया। 31 डिग्री से मात्र 2 डिग्री का डबल्स में पहाड़ी चढ़ने के बाद जो बैटरी का गर्मी बढ़ा है, काफ़ी अच्छा मैनेजमेंट है बैटरी का। एक आध आठ सौ होता है, सभी में ऐसा नहीं होता है। चलिए ये कुछ अपडेट्स था आप लोग शेयर कर रहे हैं। यदि वीडियो अच्छा लगे तो please subscribe my channel, support me.